Hello friends, welcome to the channel Pharma Hub. पिछले वीडियो में हमने देखा था ट्रांसपोर्ट अक्रॉस सेल मेम्ब्रेन। आज हम लोग बात करेंगे Cell Cycle और cell division के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि Cell Cycle क्या होता है। तो Cell Cycle एक सीक्वेंस है सेल्फ रेगुलेटेड इवेंट्स का, जो cell की ग्रोथ और cell के डिवीजन को कंट्रोल करती है। तो Cell Cycle के मेनली फाइव फेजेस होते हैं। सबसे पहला होता है जी वन फेज, या जिसे हम लोग प्राइमरी ग्रोथ फेज भी कहते हैं। दूसरा होता है एस फेज या सिंथेसिस फेज, जिसमें डी एन ए का रेप्लिकेशन होता है। और तीसरा होता है जी टू फेज, या जिसे सेकेंडरी ग्रोथ फेज भी कहा जाता है। कलेक्टिवली इन तीन स्टेजेस को मिला के इंटरफेज कहा जाता है। उसके बाद चौथा फेज आता है एम फेज या mitosis, और उसके बाद आता है Cytokinesis यानी कि साइटोप्लाज्म का डिवीजन। अगर एक डायग्राम के माध्यम से हम लोग देखें तो जब एक नई cell बनती है तो वहाँ पे उसके बाद ये जी वन स्टेज में पहुँचती है, जिसमें सेल्स मैच्योर होती हैं। उसके बाद ये एस स्टेज में पहुँचती है, जहाँ पे डी एन ए का रेप्लिकेशन होता है। उसके बाद ये जी टू स्टेज में पहुँचती है, जो cell division के लिए प्रिपेयर होती है। उसके बाद यहाँ पे एम फेज चालू होता है, जिसमें cell का डिवीजन होता है। फिर वहाँ से ये दो आइडेंटिकल सेल्स बन जाती हैं और ये प्रोसेस चलती रहती है, जिससे cell की ग्रोथ होती है और रिप्रोडक्शन होता है। सबसे पहले बात करते हैं इंटरफेज के जी वन स्टेज की। तो जी वन स्टेज, जिसे हम लोग प्राइमरी ग्रोथ स्टेज भी कहते हैं, ये cell division के बाद चालू होती है। इसमें सेल्स जो होती हैं वो मैच्योर होती हैं और साइटोप्लाज्म और ऑर्गेनेल्स का फॉर्मेशन करती है। इस स्टेज में cell जो है अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को कैरी ऑन करती है। दूसरा आता है इंटरफेज का स्टेज, जो होता है एस स्टेज या सिंथेसिस स्टेज। इसमें डी एन ए का रेप्लिकेशन होता है, वो टू आइडेंटिकल कॉपीज बनाता है डी एन ए का। तीसरा आता है इंटरफेज का स्टेज, जिसे हम लोग जी टू स्टेज कहते हैं। ये सेकेंडरी ग्रोथ स्टेज होता है। यहाँ पे डी एन ए जब रेप्लिकेट हो जाता है तो जितने भी cell के स्ट्रक्चर्स होते हैं जो डिवीजन के लिए ज़रूरी होते हैं, जैसे कि सेंट्रियोल्स, वो फॉर्म होते हैं। यहाँ पे ऑर्गेनल्स और प्रोटीन्स भी फॉर्म होते हैं जो ज़रूरी होते हैं cell division के लिए। अब आते हैं चौथे फेज़ यानी कि एम फेज़, या जिसे हम लोग mitosis भी कहते हैं। तो mitosis में न्यूक्लियस का डिवीजन होता है। जब एक cell बन जाती है तो उसमें न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, जिसे कैरियोकाइनेसिस कहा जाता है। कैरियोकाइनेसिस प्रोसेस केवल यूकैरियोटिक टाइप के कोशिकाओं में होती है और इसमें फोर स्टेजेस होते हैं। ये हमारे बॉडी के कुछ सेल्स जैसे कि ब्रेन सेल्स में mitosis प्रोसेस नहीं होती है। मतलब कि ब्रेन सेल्स जब एक बार बन जाती हैं तो वो बनी रहती हैं, उनका कभी रिप्रोडक्शन नहीं होता है।
Mitosis के चार स्टेजेस होते हैं। सबसे पहला होता है प्रोफेज, दूसरा मेटाफेज, तीसरा anaphase and the fourth one is telophase. सबसे पहले बात करते हैं प्रोफेज की। तो प्रोफेज में भी सबसे पहला आता है अर्ली प्रोफेज। तो यहाँ पे क्रोमेटिन जो होता है न्यूक्लियस के अंदर वो कंडेंस होता है और विजिबल क्रोमोसोम्स बनाने लगता है। साइटोस्केलेटन या सेंट्रियोल्स में जो माइटोटिक स्पिंडल होते हैं वो बनने लगते हैं ताकि वो क्रोमोसोम्स आके जुड़ सकें। लेट प्रोफेज की बात करें तो यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और जो न्यूक्लियोलस होते हैं वो ब्रोक डाउन होकर डिसअपियर होने लगते हैं। क्रोमोसोम्स वो कंडेंस होना चालू रखते हैं जब तक कि वो क्लियरली विजिबल ना हो जाए। स्पिंडल फाइबर्स जिन्हें काइनेटोकोर्स भी कहा जाता है वो क्रोमोसोम्स के सेंट्रोमियर पे आके अटैच हो जाते हैं। क्रोमोसोम्स का सेंट्रीमियर सेंट्रोमियर जो होता है वो एकदम बीच में होता है। स्पिंडल फाइबर्स जो होते हैं वो cell के ऑपोजिट पोल्स पे बनना बंद हो जाते हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि क्रोमोसोम्स जो है वो क्लियरली विजिबल हो गए हैं और न्यूक्लियोलस जो है वो डिसइंटीग्रेट होके डिसअपियर होना चालू हो गया है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि काइनेटोकोर फाइबर या जो स्पिंडल फाइबर है वो क्रोमोसोम के सेंट्रीमियर पे अटैच्ड हो गया है। अगर स्पिंडल फाइबर्स की बात करें तो ये सेंट्रियोल से निकले हुए थ्रेड्स होते हैं या जिन्हें हम लोग काइनेटोकोर फाइबर्स भी कहते हैं, ये क्रोमोसोम के सेंट्रोमियर पे आके अटैच हो जाते हैं। अब आते हैं दूसरा स्टेज mitosis का जो होता है मेटाफेज। तो क्रोमोसोम्स जहाँ पे काइनेटोकोर फाइबर्स अटैच होते हैं वो cell के सेंटर की तरफ मूव करने लगते हैं। अब क्रोमोसोम्स इसी मेटाफेज में cell के इक्वेटोरियल लाइन पे आ जाते हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं डायग्राम में कि cell के जो दो ऑपोजिट पोल है वहाँ पे सेंट्रियोल्स के एस्टर आके जमा हो गए हैं और जो क्रोमोसोम्स हैं वो cell के इक्वेटर पे आके एक दूसरे के अगल बगल जमा हो गए हैं। अब आते हैं तीसरे फेज जो है होता है एनाफेज। तो ये बहुत ही जल्दी होने वाली प्रोसेस होती है। यहाँ पे जो सिस्टर क्रोमेटिड्स होती हैं वो ऑपोजिट पोल्स की तरफ खींच ली जाती हैं और काइनेटोकोर फाइबर्स जो होते हैं जो क्रोमोसोम से जुड़े हुए होते हैं वो इन्हें खींच के एक दूसरे से अलग कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि जो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो एक दूसरे से सेपरेट हो रहे हैं एक cell के ऑपोजिट पोल्स की तरफ। टीलोफेज जो होता है mitosis का सबसे लास्ट स्टेज होता है। यहाँ पे सिस्टर क्रोमेटिड्स जब ऑपोजिट पोल्स पे पहुंच जाते हैं तो स्पिंडल फाइबर्स जो होते हैं क्रोमेटिड्स से जुड़े हुए डिसअसेंबल होके डिसअपियर हो जाते हैं। यहाँ पे सिस्टर क्रोमेटिड्स के चारों तरफ न्यूक्लियर एनवेलप फॉर्म होने लगता है। न्यूक्लियर एनवेलप के अंदर न्यूक्लियोलस वापस से रीअपियर होने लगता है। Cytokinesis यहाँ पे प्रोसेस चालू हो जाती है और क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो क्रोमेटिन की तरह दिखने लगते हैं।
अब हम लोग बात करते हैं Cytokinesis के बारे में। तो Cytokinesis का मतलब होता है डिवीजन ऑफ the cytoplasm, यानी कि जब टीलोफेज के लास्ट में दो सिस्टर क्रोमेटिड्स दो अपोजिट पोलों पे आके इकट्ठा होते हैं तो उनके चारों तरफ न्यूक्लियर एनवेलप फॉर्म होता है और ये दो न्यूक्लियस बना लेते हैं। Division of the cell into two identical halves called daughter cells, मतलब कि जब cell का डिवीजन दो आइडेंटिकल आधे सेल्स में होता है तो वो डॉटर सेल्स कहलाती हैं। प्लांट cell में cell का प्लेट फॉर्म होने पे cell डिवाइड होती है, यानी कि जो इक्वेटोरियल लाइन होती है cell में वहाँ पे cell प्लेट का फॉर्मेशन होता है और प्लांट cell में साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है। एनिमल सेल्स में cell के बीच में क्लीवेज बनता है जिससे cell का डिवीजन होता है। यहाँ पे हम लोग डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं कि एनिमल सेल्स में क्लीवेज बनता है जिससे cell जो होती है दो आइडेंटिकल सेल्स में डिवाइड होती है। प्लांट cell में इक्वेटोरियल लाइन पे cell प्लेट का फॉर्मेशन होता है जिससे दो डॉटर सेल्स बनती हैं। अब हम लोग आते हैं cell division के दूसरे टाइप के बारे में जो होता है meiosis, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स। यहाँ पे एक्स और स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। अभी तक हम लोगों ने mitosis के बारे में देखा। Mitosis प्रोसेस में सोमैटिक सेल्स यानी कि एक्स और स्पर्म को छोड़ के बॉडी में जितने भी टाइप के सेल्स होती हैं वहाँ पे mitosis प्रोसेस होती है और उसी से cell division होता है। आगे देखते हैं तो ये इंटरफेज के बाद होता है जहाँ पे क्रोमोसोम का रिप्लिकेशन होता है। meiosis में टू मियोटिक डिवीजन्स होती हैं, meiosis first and meiosis second. इसे हम लोग रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं। जब ओरिजिनल cell जो होती है डिप्लॉयड होती है, यानी कि टू पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। meiosis प्रोसेस के बाद फोर डॉटर सेल्स बनती हैं जिसमें मोनोप्लाइड यानी कि एक पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। जब cell का डिवीजन होता है यहाँ पे तो ओरिजिनल cell के मुकाबले यहाँ पे डॉटर सेल्स में क्रोमोसोम का हाफ नंबर होता है जो प्रोड्यूस करता है गैमेट्स को, यानी कि एक्स और स्पर्म को। ये meiosis प्रोसेस जो होती है वो मेल्स में टेस्टिस में होती है जिसे हम लोग स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं, और फीमेल्स में meiosis प्रोसेस होती है ओवरीज में जिसे हम लोग ऊजेनेसिस कहते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि हमें meiosis प्रोसेस की ज़रूरत क्यों होती है। जबकि बॉडी के सारे सेल्स में mitosis प्रोसेस होती है तो यहाँ पे meiosis की क्यों ज़रूरत होती है। तो ये एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का फंडामेंटल बेसिस होता है। जब टू हैप्लॉइड गैमेट्स यानी कि एक्स और स्पर्म एक साथ मिलते हैं और फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होता है तब जाके डिप्लॉयड यानी कि टू एन जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम्स एक्स में और ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम्स स्पर्म में पाए जाते हैं जो मिला के फोर्टी सिक्स यानी कि टू पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स को बनाते हैं जो जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं, और वही नई cell एक ह्यूमन में चेंज होती है।
यहाँ पे हम लोग एक डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं कि एक हैप्लॉइड स्पर्म जो होता है वो हैप्लॉइड एग से मिलता है तो डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। अब क्रोमोसोम्स के रेप्लिकेशन को देखते हैं तो क्रोमोसोम का डुप्लीकेटिंग जो होता है वो रेप्लिकेशन कहलाता है। यहाँ पे हम लोग फिगर में देख सकते हैं कि अनरेप्लिकेटेड क्रोमोसोम जो होता है वहाँ पे डी एन ए सिंथेसिस और कंडेंस होके सिस्टर क्रोमेटिड्स बनाता है जो एक दूसरे से सेंट्रोमियर पे जुड़े रहते हैं। ये प्रोसेस जो होती है वो इंटरफेस के दौरान होती है। अभी हमने देखा कि meiosis जो होती है वो टू पार्ट cell division होती है। यहाँ पे जो डिप्लॉइड cell होती है वो पहले दो आइडेंटिकल डॉटर सेल्स में फॉर्म होती है। वहाँ पे होमोलॉग्स सेपरेट होके दो आइडेंटिकल डॉटर cell बनाते हैं जो डिप्लॉइड होती हैं, यानी जिनमें टू पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। फिर वो प्रोसेस meiosis सेकेंड के बाद होती है। सिस्टर क्रोमेटिड्स जो होते हैं वहाँ पे सेपरेट होके हैप्लॉइड सेल्स बनाती हैं जो फोर आइडेंटिकल डॉटर सेल्स होती हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि meiosis फर्स्ट जो होता है वो रिडक्शन डिवीजन होता है।
अब आते हैं सबसे पहले प्रोफेज फर्स्ट पे। तो प्रोफेज फर्स्ट में भी अर्ली प्रोफेज होता है। यहाँ पे जो होमोलॉग्स के पेयर होते हैं क्रोमोसोम्स के, वो एक दूसरे पे क्रॉसओवर होते हैं। लेट प्रोफेज में जो होता है क्रोमोसोम कंडेंस होने लगते हैं, स्पिंडल फाइबर्स फॉर्म होने लगते हैं और न्यूक्लियर एनवेलप जो होता है वो डिसअपियर होने लगता है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि प्रोफेज फर्स्ट में होमोलॉग्स के जो क्रोमोसोम्स हैं वो एक दूसरे से जुड़ के टेट्राड्स बनाते हैं, जिसे हम लोग सिनेप्सिस कहते हैं। यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर प्रोसेस में हम लोग देख सकते हैं कि जो मैटरनल क्रोमोसोम होता है और पैटर्नल क्रोमोसोम होता है एक दूसरे से क्रॉस ओवर होते हैं, टेट्राड बनाते हैं, जहाँ पे क्रोमोसोम्स के जीन का जो होता है एक्सचेंज होता है, जो ऑफस्प्रिंग में बदलाव का कारण बनता है। अब आते हैं मेटाफेज पे। तो जो होमोलॉग्स के पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम के, वो cell के इक्वेटर पे आ जाते हैं और एक लाइन जैसा बनाते हैं। बात आती है एनाफेज की। तो एनाफेज में जो होमोलॉग्स होते हैं वो सिस्टर क्रोमेटिड्स वो एक दूसरे से सेपरेट होने लगते हैं। स्पिंडल फाइबर्स जो होते हैं सेंट्रियोल के, ये उन्हें ऑपोजिट पोल्स पे खींचते हैं। फिर आता है टीलोफेज पे। टीलोफेज में जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा था कि जो सिस्टर क्रोमेटिड्स होती है वो एक दूसरे के ऑपोजिट पोल्स पे चली जाती है। वहाँ पे धीरे धीरे न्यूक्लियर एनवेलप रीअसेंबल होने लगता है, स्पिंडल फाइबर्स डिसअपियर होने लगते हैं और फिर Cytokinesis यानी कि cell जो होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होने लगती है। meiosis फर्स्ट के बाद आता है meiosis सेकंड, जहाँ पे क्रोमोसोम्स के जो नंबर होते हैं वो रिड्यूस होते हैं, डिप्लॉयड क्रोमोसोम से हैप्लॉइड सेल्स बनती हैं। यहाँ पे भी पूरी तरह से प्रोसेस वैसे ही होती है। प्रोफेज सेकंड आता है, मेटाफेज सेकंड आता है, उसके बाद एनाफेज सेकंड होता है, फिर टीलोफेज सेकंड होता है।
सबसे पहले देखते हैं प्रोफेज सेकेंड के बारे में। तो यहाँ पे भी न्यूक्लियर एनवेलप के जो फ्रेगमेंट्स होते हैं वो डिसअपियर होने लगते हैं, स्पिंडल फाइबर्स फॉर्म होने लगते हैं। मेटाफेज सेकेंड की बात करें तो क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो cell के इक्वेटर पे अलाइन हो जाते हैं। एनाफेज सेकेंड में हम लोग देख सकते हैं कि cell के ऑपोजिट पोल्स पे सेंट्रियोल्स हैं, जहाँ पे स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो सिस्टर क्रोमेटिड्स को सेपरेट करते हैं और ऑपोजिट पोल्स की तरफ खींचते हैं। टीलोफेज सेकेंड में न्यूक्लियर एनवेलप रीअसेंबल होने लगता है सिस्टर क्रोमेटिड्स की चारों ओर, क्रोमोसोम डीकंडेंस होने लगते हैं, स्पिंडल फाइबर्स डिसअपियर होने लगते हैं। Cytokinesis प्रोसेस cell में होती है जो cell को दो में डिवाइड करती है। टीलोफेज सेकेंड के लास्ट में जब Cytokinesis प्रोसेस होती है तो गैमेट्स यानी एग्स एंड स्पर्म्स का फॉर्मेशन होता है और फोर हैप्लॉइड सेल्स जिसपे क्रोमोसोम्स की केवल वन कॉपी होती है वो बचती है। डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ऑफ एलील्स जो होते हैं क्रोमोसोम में वो बनते हैं।